A test charge Q naught is moved without acceleration from A to C, ठीक है। टेस्ट चार्ज क्यू नॉट को ए टू सी लाया गया इस पाथ के अलोंग, ठीक है। Calculate the potential difference between A and C, A और सी के बीच में potential difference निकालना है, ठीक है। सो देखिए सिंपल फॉर्मूला याद होगा आप लोग को कि ई जो है this is minus D V by D R, ये फॉर्मूला आप लोगों ने पढ़ा होगा, इस तरह का कहीं लिखा हुआ आपको मिलेगा, ठीक है। सो इसको जब हम लोग वेक्टर फॉर्म में लिखेंगे तो यहाँ पर potential difference जो होता है डेल्टा वी, ठीक है, potential difference, सो potential क्या है, एक स्केलर क्वांटिटी है, सो ये फॉर्मूला बनता है आपके पास ई डॉट डी आर, ठीक है। कहीं कहीं आप देखिएगा minus E dot D L भी आपको लिखा होगा, ठीक है, D L is the displacement vector, ठीक है। सो इस फॉर्मूला को आपको याद रखना है, ये प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। सो अगर डायरेक्ट इसको निकालना है शॉर्टकट में, सो शॉर्टकट में अगर हम लोग निकालेंगे तो इसमें potential difference delta V A और सी के बीच में निकालना है, so delta V means V C minus V A, ठीक है। So V C minus V A का वैल्यू कितना होगा, it is integration of minus E dot D L, यही होगा, ठीक है। सो देखिए इलेक्ट्रिक फील्ड आपका इस डायरेक्शन में है, ठीक है ना, और डिस्प्लेसमेंट वेक्टर जब ए से सी के बीच, ए से सी पर आप जाइएगा, मान लीजिए इस पाथ को आपने फॉलो किया, सो डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, shortest distance between the initial and final point, so vector quantity है, सो यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट कितना होगा, ये होगा, ठीक है। इसका डायरेक्शन क्या होगा, इस तरफ हो जाएगा, ए से सी पर आप गए, सो डिस्प्लेसमेंट आपका इस डायरेक्शन में है, ठीक है, और इलेक्ट्रिक फील्ड आपका इस डायरेक्शन में, सो दोनों के बीच का एंगल कितना है, 180 डिग्री है, ठीक है। सो इसलिए इसको डॉट प्रोडक्ट को अगर हम लोग हटाएंगे, एंगल के फॉर्म में लिखेंगे, सो ये कितना हो जाएगा, माइनस ई देन डी एल, ठीक है, डी एल और डिस्प्लेसमेंट के बीच का एंगल, ई और डिस्प्लेसमेंट के बीच का एंगल 180 डिग्री, सो कॉस 180 डिग्री, ठीक है ना। ए डॉट बी क्या होता है, ए बी कॉस थीटा, ठीक है। So this is minus E और डी एल को इंटीग्रेट कर दोगे कहां से कहां तक, ए टू सी तक, ठीक है, ए से ए से सी तक, और ये कॉस 180 डिग्री का वैल्यू कितना होगा, माइनस वन होगा, ठीक है। So minus minus plus one, then D L को इंटीग्रेट करोगे ए से सी तक तो वैल्यू कितना आएगा, डी आएगा, so it is E D, this is the answer, ठीक है। या फिर आप इंडिविजुअल पाथ के लिए निकालोगे एक एक करके, सो सबसे पहले आप निकालोगे बी और ए के बीच में potential difference, that is V B minus V A, ठीक है। सेकेंड मेथड में पहले आप V B minus V A निकालोगे, सो यहाँ पर देखो ए और ए से बी तक आप लेके गए, सो इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन ये है और डिस्प्लेसमेंट का डायरेक्शन ये है, सो दोनों के बीच का एंगल क्या है, देखिए ई, ठीक है, और this is the displacement, A से बी तक आप गए इस तरह से, ठीक है। सो दोनों के बीच का एंगल कितना है, देखिए 135 डिग्री, ठीक है ना, क्योंकि देखिए ये 45 डिग्री है और ये 90 डिग्री है, सो दैट मीन्स 90 प्लस 45 इट इज 135 डिग्री, ये आपका एंगल बन रहा है, ठीक है। सो इस फॉर्मूला को फिर हम लोग लगाएंगे ए टू बी के बीच में, सो ये कितना हो जाएगा माइनस देन इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू इट इज ई, ठीक है, देन डी एल, ठीक है, देन कॉस 135 डिग्री, ठीक है। अब कॉस 135 डिग्री का वैल्यू कितना होगा, it is minus one by root two, so it is minus minus plus, मैं यहाँ लिख देता हूँ माइनस वन बाई रूट टू, ठीक है, देन ई, देन डी एल को आप इंटीग्रेट करोगे A to B D L, ठीक है। सो ये वैल्यू कितना आएगा, ए टू बी कितना आएगा वैल्यू, सो देखिए ये वैल्यू आपका डी दिया है, so this value is D, and ये एंगल अगर 45 डिग्री है तो ये एंगल भी 45 होगा। सो इस ट्राइंगल से आप इस वैल्यू को निकाल सकते हो, दैट इज द हाइपोटेन्यूज, ये बेस हो जाएगा, ठीक है। सो कॉस थीटा यहाँ पर अगर हम लोग ले लें, ठीक है, cos and this angle let's say it is theta, theta का वैल्यू कितना होगा 45, सो कॉस 45 डिग्री, इसको 45 डिग्री मानेंगे क्योंकि ये 45 है तो ये 45 होगा। सो इस ट्रायंगल में अगर कॉस 45 डिग्री लेंगे, सो बेस बाय हाइपोटेन्यूज, ठीक है, सो बेस का वैल्यू कितना है डी है, divide by hypotenuse A B, ठीक है। सो ए बी का वैल्यू कितना होगा, A B equal to D by cos 45 degree, और कॉस 45 डिग्री का वैल्यू कितना होगा वन बाई रूट टू, ठीक है, वन बाई रूट टू, तो ये वैल्यू कितना हो गया डी रूट टू, ठीक है। सो डी रूट टू जब यहाँ पर हम लोग डी एल का वैल्यू पुट कर देंगे, सो ये कितना हो गया one by root two E then D root two, ठीक है। सो देखिए ये ई डी आ गया, ठीक है। देन फर्दर आप फिर बी से सी तक आओगे, so B C minus B A भी निकालोगे, ठीक है। सो ये कितना हो जाएगा minus E then D L, ठीक है, वैल्यू एंगल कितना है दोनों के बीच में, देखिए डिस्प्लेसमेंट का डायरेक्शन अभी ये है और वेक्टर ई इस डायरेक्शन में, सो एंगल कितना है 90 डिग्री है, देन कॉस 90 डिग्री, ठीक है, ओके। हालांकि एंगल देखिए डिस्प्लेसमेंट वेक्टर इस डायरेक्शन में, तो एंगल हम लोग ये वाला मेजर करेंगे, this is E and this is D, इस तरह से डिस्प्लेसमेंट, तो एंगल हम लोग ऐसे मेजर करते हैं, ठीक है। दिस इज 270 डिग्री, सो एनीवे 270 डिग्री भी लिखिएगा तो भी ये आपका जीरो ही आएगा, 90 डिग्री भी लिखिएगा तो जीरो ही आएगा, तो इसको करेक्ट कर लीजिएगा 270 डिग्री। सो ये वैल्यू कितना होगा, कॉस 270 डिग्री का वैल्यू जीरो होगा, सो दिस होल बिकम्स जीरो, ठीक है। सो आपको निकालना क्या है, ए और सी के बीच में potential difference. सो ए और बी के बीच में आपने निकाल लिया, बी और सी के बीच में निकाल लिया, इंडिविजुअल पाथ के लिए आपने पोटेंशियल निकाल लिया। सो क्या करोगे, इस दोनों को ऐड कर दो, ऐड कर दो इस दोनों को। सो ऐड करने से क्या होगा आपका बी सी माइनस, सॉरी, इसको V B, V C minus V B कर लोगे, एक्चुअली हम लोग को B C minus V B निकालना था, ठीक है। दोनों को ऐड कर दो। सो जब ऐड करोगे तो क्या होगा, B C minus B A आ जाएगा, ये बी बी कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। So this is the Potential difference between C and A या ए एंड सी, ठीक है। So B C minus B A का वैल्यू यहाँ पर कितना हो जाएगा, ई डी होगा, ठीक है। सो डायरेक्ट मेथड से निकालोगे, सो ई डी हमारे पास डायरेक्ट आ जाएगा, ठीक है, डिस्प्लेसमेंट और, आ, इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर यूज करके, ठीक है, और इंडिविजुअल पाथ के लिए निकाल के भी हम लोग ऐड कर सकते हैं, ठीक है। So this is okay. So first हम लोगों ने निकाला इस पाथ के लिए, देन सेकंड फिर हम लोग बी टू सी के लिए निकालें दिस वन, ठीक है। सो करेक्ट कर लीजिएगा, B C minus B B होगा ये, ठीक है, क्योंकि हम लोग इस पाथ के लिए निकाल रहे थे, ठीक है।